देखे यह सवाल कार्तिक के दोरह पूचे जा रहा है जो कि पूच रहे हैं सर हाउ टू श्टार्ट विपेसी प्रिप्रेशन फ्रॉम विग्निंग अगर आप एक न्यूँ एस्परेंट है तो आप विपेसी की तयारी की सुरुवात कैसे कर सकते हैं यह सवाल ने कार्तिक का ह हम इस सवाल को देखते हैं लेकिन आप साथ साथ में अपने क्यूसन करते जाएंगे इस क्यूसन को करने की बाद में हम आपके क्यूसन को भी देखेंगे इंका सवाल था कि उपेसी की तैयरी की सुरुवात कैसे करनी हैं यह सवाल अक्सर उन सभी ऐस्परेंट के दोर आप को पुझा जाता है जो उपर सोचते हैं जो सोचते हैं कि उनकर उपरकी की तयारी के विचल नहीं है इस वीडियो के अंदर हम डिटेल में जाने कि उपिइस की तभर एक करना चाहते हैं अurenाखता है और आप सुरूआत कैसे घरेंगे सबसे पहले हमने सभजना है कि आपको किन किन गलतें से बचना है और फिर हम समझेंगे तियारी की सुरुवात कैसे करनी है और पूरे दिन कम से कम वो 7-8 वीडियो डेली बेसिस पर देखता है आप मानोगे नहीं यह प्रोसेस कम से कम महिने महिने बरतक चलती है मैंने बहुत सारे एस्पिरांट से बात की और जब सारी कौमन बात निकलती है मैं उसी आधार पर आपको बता रहा हूँ अगर आप प्रलेम्स का सेलबस पढ़ेंगे अगर आप मैंस का सेलबस पढ़ेंगे तो आपके परसनलेटी दिरे दिरे ऑटोमेंटिक वहीं पर बिल्ड होने लग जाती है आपको पहले दिन से इंट्रीव की त्यारी नहीं करनी है इस गलती साब बच्चिएगा अब हम देख करा था त्यारी की सुरुआत करनी कैसे हैं इसके लिए आपको जो सबसे पहला काम करना है और बहुत सारे लोग यहां पर देदेंगे बठाव यह सचे यह बहुत से टॉपर वीडियो में फैकते हैं अगर आपको सचे ही सुनननी है तो आप हमके ब्लोग पढ़िए ब्लोग के अंदर होता क्या है कि वह अपनी सारी जानकारी को महां पे लिखता है कई बार जब एक वीडियो किसी वीडियो किसी कोचिंग के वहां पर खड़ा रहाए विडियो बनाता है तो और सच्छे बौल भी नहीं पाता है क्योंकि सिद्धी बात होती है कोचिंग के बहुत तो रेक्वेंट कर सकता हूं जिसके नंदर आप अनुदिफ धुरिचिति का ब्लोग पढ़ सकते हैं इसके लाव आप इरा सिंगल मैम को भी पढ़ सकते हैं आप अनुमेम को भी पढ़ सकते हैं इन्हों सबी जितने भी पॉपलर टॉपर है उन सबी के आपको ब्लोग वांपे प्रोवाइड किये हैं तो सबसे पहले आपको ब्लोग पढ़ने हैं ब्लोग से क्या होगा कि आपको बेसिक जानकारी मिल जाएगी मोटा-मोटी तौर पर तयारी की सुरूआत कैसे करनी है किन-किन बात अब हम बात करें शुरूआत कैसे ख़़नी है तो अमने सबसे पहले टॉपर के ब्लोग पढ़े चीज़ों को समझा, एक्जाम क्या है, एकजाम का पैटन क्या है, सेलबस क्या है, सब्सक्राइब करते किस सुरूआत करनी है लेकिन मेरा परसनली मानना है या तो आप एकॉन पॉब्रेशनेल ने समस्ते है तो आपको पढ़ने मुभ पहलने में पेले इस तरह मचायेगा अगर पहले бол amp से भूज़ेक्र पूप्वार्मिटेश्ट ये जैसे स्ब्जेक्ट में बिठेंगे तो आप फोलिकुर्द्स एकनि होगी और तो इसके वेimat रहा मिची ये ऑप Quality और Economy, Environment Science के कुछ एक आर्टिकल होते हैं, पर वो डेली बेसिस पर नहीं होते हैं, पर आप डेली बेसिस पर मैक्सिमम आर्टिकल आपको Politics और Economy से लेखने को मिलते हैं, तो अगर आप इन दो सब्जेक्ट को पहले खतम कर लेते हैं, शुरुआत की तीन ये चेर मेनों में इन सब्जेक्ट की स्ट्रेटिजी के ऊपर भी वीडियो बनाएंगे, यह तो मैंने बात की स्ट्रेट रसोर्स को लेकर, पर आपको पहले अगर आपको बिल्कुल भी नौलेज नहीं सब्जेक्ट के बारे में तो आप सुरू का से करेंगे, NCRT से, NCRT को लेकर मैंने एक वीड और आपको लगता है कि आपके पसमें इनफ टाइम है, आपके पसमें साल से देड़ साल का टाइम है, तो आप ज्यादा जल्द बाजिमत कीजिए, अब सुरूआत के 90 दिन, सिर्फ और सिप NCRT को डेडिकेड होके दिए, दिन के 6-7 घंटे NCRT पढ़िए, ठंग से पढ़ि इसका करिब 7-8 questions, direct NCRT से देखने को मलते हैं, तो इसको आप हलके में मत लीजिए, मैंस के बहुत सारे concept NCRT से deal होते हैं, तो NCRT को आप हलके में मत लीजिए, तो सुरूआत के आप 90 दिन, सिर्फ और से 2 subject को देंगे, NCRT plus news, आपको करना क्या है, डेली बेसिस पर कुछ एक दिन में क्या हुआ, पूरे मीडिया के अंदर, news में क्या चल रहा है, मतलब करन रैपर्स में, उसको आप पढ़ना सुरू करेंगे, इसके लिए सोर्स हो था The Hindu, पर मैं आपको सुरूआती 90 दिनों के लिए The Hindu recommend नहीं करूँगा, इसके वीचे सब सब बढ़ा कारण है कि आपको सोने से पहले देखने को मल जाएगी, या पर आप मॉर्निंग में उठते ही आप इस चीज को देख सकते हैं, आप सुरूआत के 90 दिन इस प्रैक्टिस को किजिए, आप इप से के इस फेज में आ रहे हैं, येकिन माधिया 90 दिन तक अगर आपने The Hindu का एनलेसिस देख कर पाएंगे, और एक पीसी के एक मोटा मोटी तौर पर फेस को समझ पाएंगे, फिर आप उठाएंगे इस्टेंडर सोर्स, इस्टेंडर सोर्स में आप NCRT खतम करने के बाद में, पॉलिटिक के लिए आप लक्समी कांद उड़ा सकते हैं, इकोनमी के लिए आप किसी भी स पहले पढ़ना है, निस को पहले पढ़ना है, टौपर के ब्लोग को पढ़ना है, और दख्यान उससे जो भी बात होती है, उसको दूर रखना है, विपसी की तेहरी करते वक्त किन-किन गलतियों से बचना है, उसको त्यांसर सुनिया, यूट्यूब पे अगर आपने विप पे लिगारिंग कोई भी मोटिकेसनल वीडियो जो वाटसप के इस्टेडस पर मत डालिए, इस्टाग्राम पर डालिए, इससे आपको कुछ नहीं होगा, सिर्फ और सिर्फ पेर प्रेसर देखने को मिल जाएगा, यहिदि मानिए जब आपके आसपास वाले लोग आपको ब माहिना रखेगी, जब आप एक दूसरे को अपने नोट शेयर करेंगे, कहीना कि आप एक हल्दी इन्वार्मेंट को कितियार करेंगे, तब आपको यहल्प होगी, परी के लिए यह पर शुरूआती इस तरफ आपको पीर ग्रूप की कोई जरूत नहीं है, उल्टा वो आप आप टीचर है, हम बखेती के लिए जाने जाते हैं, और वो इस बात को बहुत खुले हम बोलते हैं, कोसिस किजी उन टीचर से दूर रही है, जो टीचर आपको ठंक से पढ़ा है, उससे पढ़िए, और ज्यादा आपना टाइम वेस्ट आकी जीचों में मत किजिए, मैं आपको अंत में कुछ भी सीखने को नहीं मिलेगा, विपेस से मज़े का विसे नहीं है, इमिनेटर के सब्जेक्ट मज़े के विसे होते हैं, तो हरे एक बैक्ति इसके अंदर पेज़ी करके बैठा होता, यह सब्जेक्ट इतने एजी नहीं है, इसको सबज़ने में अच्छ और इसके तो इस्ट्री के लिए भी बिना दीजेगा, पॉलिटी और इकोनोमी इससच आपको नोट्स की नहीं रहेगी नि, क्योंकि एक तो फैक्ट पूरा ने हो चुके है, इकोनोमी की एक आप पट रहे हैं, इस बात को ध्यान रखेगे, कि आप एकोनोमी की एंसे अटी बाकि आप सारी जानकारी इस्टेंटर बुक से पढ़ेंगे, तो आप एकोनोमी की एंसे अटी को लेके ज़्यादा सीरिस हो येगा मत, प्रस एक बार वासे एक मोटा मोटी तोर पर समझ लिजेगे एकोनोमी है क्या सब्जेक्ट, डाटा के उपर ज़्यान देजेगा मत, और इस सबसब पढ़कर आप कंप्लिट उप्यसी की त्यारे को टांग से सुरू कर पाएंगे, कैसे करना उसको अमने समझाएं, बाकि इस्टेटर जी क्या है उसके उपर अपन किसी और वीडियो में बात करेंगे, आपकी जो भी कमेंटर साथ साथ में लेते जाएं, अपन